subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ज़्यादा चलने वाले multivitamin capsule के बारे में जानेंगे जो असर में काफ़ी अच्छा है और मूल्य में काफ़ी सस्ता है। उस कैप्सूल का नाम है becadexamin सॉफ्ट जिलेटिन capsule. यह ग्लैक्सोस्मिथ कंपनी द्वारा बनाया जाता है। हम जानेंगे इस बेकाडेक्सामिन का क्या कॉम्पोजिशन है, इसमें क्या विटामिन तथा मिनरल्स मिलाए जाते हैं, इसे किस मूल्य में आप मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, क्या क्या यूजेज इसके होते हैं, कौन कौन इसे ले सकता है, कितनी मात्रा में इसे लेना चाहिए, कितने दिनों तक इसका लेना चाहिए जिससे कि बेहतरीन रिजल्ट मिल सके। साथ ही इसे जब कोई लेता है तो उसको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, ये बातें और इसके अलावा अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको इस कैप्सूल के बारे में मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। becadexamin capsule एक multivitamin capsule है। इसमें 11 तरह के विटामिन तथा 6 तरह के मिनरल्स मिलाए जाते हैं, जिसमें विटामिन्स में vitamin A, vitamin B, vitamin C तथा विटामिन डी के साथ में टोकोफेरोल जो कि नेक्स्ट जनरेशन विटामिन ई है, यह मिलाया जाता है। मिनरल्स में copper, calcium, magnesium, potassium, zinc आदि मिलाए जाते हैं और यह सभी मिनरल्स तथा विटामिन्स नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करते हैं, साथ ही एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी भी रखते हैं। यह विटामिन तथा मिनरल्स हमारे शरीर में जो हार्मफुल केमिकल्स है, जिसे हम फ्री रेडिकल्स कहते हैं, इनसे होने वाले नुकसान को रिपेयर करने में तथा हमारे शरीर में जो इन्फेक्शन हो जाता है उन इन्फेक्शन को ठीक करने में अपनी हेल्प करता है। यह सभी विटामिन तथा मिनरल्स एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है जो हमारी बॉडी को हेल्थी रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। अगर इस becadexamin capsule की स्ट्रेंथ तथा पैकेजिंग की बात की जाए तो इसकी जो पैकेजिंग है वो ग्लास की बोतल में आती है और 30 के सॉफ्ट जिलेटिन के कैप्सूल इसमें होते हैं। और अगर प्राइस की बात की जाए, मूल्य की बात की जाए तो बहुत ही सस्ता यह कैप्सूल है। जो 30 कैप्सूल की एक बोतल है वो आपको 42 रुपये की एमआरपी में मिल जाती है और यह आपको कई ऑनलाइन फार्मेसी डिस्काउंट में मिल जाती है, मतलब लगभग 30 रुपये की मूल्य में यह बोतल मिल जाती है। एक कैप्सूल एक रुपये के मूल्य में आपको पड़ता है, तो बहुत सस्ता कैप्सूल है, इसे आप खरीद सकते हैं और काफ़ी अच्छा फ़ायदा करता है। क्या क्या यह फ़ायदा करता है, क्या क्या इसकी यूज़ है, इसको हम जान लेते हैं। जैसा कि विटामिन तथा मिनरल्स का कॉम्बिनेशन है, multivitamin capsule है, तो इसका प्रयोग मुख्य रूप से विटामिन की डेफिशिएंसी, जो विटामिन की कमी है, इसके कारण जो समस्याएं होती उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है। जब विटामिन की कमी व्यक्ति के शरीर में होती है तो व्यक्ति को कमजोरी लगना, थकान लगना, चक्कर आना, मांसपेशियों में दर्द होना, खून में कमी होना तथा स्टेमिना कमज़ोर हो जाना, इस तरह की समस्याएं होती है। जब इस तरह की समस्या होती है, विटामिन की कमी शरीर में हो जाती है, तो यह कैप्सूल देखिए उस कमी को दूर किया जाता है। इसके अलावा भी इसके कई सारे यूज़ है, जैसे कि यदि किसी मरीज को बालों से जुड़ी हुई समस्याएं, जैसे बालों का कमज़ोर होना, बालों का टूटना, बाल बीच में से जड़ जाते हैं, उनको बाल हेल्दी नहीं है, मोटे नहीं, पतले पतले बाल है, तो इन सभी बालों से जुड़ी हुई समस्या को भी यह multivitamin capsule ठीक करता है। किसी व्यक्ति के नाखून अगर ब्रिटल हो गए हो, टूट रहे हो, तब यह कैप्सूल दिया जा सकता है। साथ ही किसी व्यक्ति के मुंह में अगर छाले हो गए हों, होठों के जो कॉर्नर है वह कट गए हों, तब इसे दिया जाता है। गम्स में सूजन आने पर, गम्स में खून आ जाने पर इसे दिया जाता है। किसी व्यक्ति को रात में कम दिखाई देता है या आंखों का जो सफ़ेद एरिया है वो ज़्यादा बढ़ गया है, तब इसे दिया जाता है। स्किन बेजान हो गई हो, स्किन से पपड़ी उतरने लगी हो, तब भी यह कैप्सूल काफ़ी अच्छा फ़ायदा करता है। और एक बीमारी है जिसका नाम है रेस्ट लेग लेग सिंड्रोम, जिसमें व्यक्ति के पाँव जो पिंडलियाँ हैं वह दर्द होने लग जाती, तो इस पिंडलियों के दर्द को रोकने के लिए भी यह कैप्सूल दिया जाता है। और कोई व्यक्ति है जिसको भूख नहीं लगती हो, उसका वज़न नहीं बढ़ रहा हो, तो जब इस कैप्सूल को व्यक्ति को दिया जाता है तो उसे भूख लगने लग जाती है। भूख लगने के कारण अच्छा खाना खाता है और उसका वज़न भी बढ़ जाता है, तो उन्हें भी यह दिया जा सकता है। इस कैप्सूल का प्रयोग जो जिम जाते हैं वह भी करते हैं, क्योंकि जब भी व्यक्ति जिम में जाता है तो वहाँ पर उसके एक्सरसाइज करने के दौरान मसल्स में कोई कई सारे डैमेज होते हैं, तो उस डैमेज को यह multivitamin जल्दी रिपेयर कर देते हैं। साथ ही मसल को स्ट्रेंथ प्रदान करता है। और जब एक्सरसाइज करते हैं तो स्टेमिना की आवश्यकता होती है, ताकत की आवश्यकता होती है, तो ताकत भी यह प्रदान करता है। ओवरऑल अगर जिम जाने वाले व्यक्ति इसको ले तो उनकी स्टेमिना बढ़ जाती है, मसल्स की ग्रोथ भी अच्छी होती है। कोई व्यक्ति है जो रनिंग कर रहा हो, रनिंग करते समय जल्दी उसको थकान आ जाती है, तब उस थकान को ठीक करने के लिए भी इसका प्रयोग लिया जा सकता है। और जो व्यक्ति डायबिटीज़ के हैं वह डायबिटीज़ के पेशेंट इसको ले सकते हैं, क्योंकि जो डायबिटीज़ मधुमेह के रोगी है उनमें विटामिन का लॉस बहुत ज़्यादा होता है, तो उन विटामिन के लॉस को रिकवर करने के लिए, जिससे कि उनकी बॉडी हेल्दी रहे, उनको थकान नहीं आए, तब इसका प्रयोग लेते हैं। और कोई ओल्ड एज पेशेंट है जिनको बुढ़ापे के कारण कमजोरी महसूस हो रही है, बॉडी में ताकत नहीं रह रही है, उसको थोड़ा बहुत रिकवर करने के लिए भी विटामिन capsule प्रयोग लिए जाते हैं। कुल मिलाकर इस तरह से 15 से 17 प्रकार अलग अलग इसकी यूज़ है जो इसको ले सकते हैं। यहाँ पर एक मिनट रुकिए, वीडियो काफ़ी अच्छा लग रहा है, जानकारी बहुत पसंद आ रही है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी subscribe करें और इस वीडियो के लिए स्पेशल थैंक्स देने के लिए इस थैंक्स बटन को दबाएं। अब बढ़ लेते हैं इसकी डोज की तरफ। क्या क्या इसकी डोज होती, कितनी मात्रा में लेना चाहिए। जो एडल्ट के लिए becadexamin capsule की डोज है वह रहती है एक कैप्सूल दिन में एक बार, एक बार लेना सफिशियंट रहता है। इसे हमेशा खाने के बाद में लेना चाहिए। और किसी किसी व्यक्ति को इस कैप्सूल लेने पर नोजिया तथा वोमिटिंग की शिकायत होती है तो वह व्यक्ति इस कैप्सूल को ड्यूरिंग द मील ले सकता है, खाना खाने के बीच में ले सकता है। इस कैप्सूल को लेते समय यदि आप हेल्दी डाइट लें, बहुत ज़्यादा पानी पिएं और अच्छी नींद लें, स्पेशली रनिंग करने वाले और जिम जाने वाले, तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
इस कैप्सूल को 12 साल की उम्र से ज़्यादा बच्चे को, एडल्ट को, महिला को, ओल्ड एज पेशेंट को सभी में दिया जा सकता है, सभी में फ़ायदेमंद है। साथ ही ये एक multivitamin और न्यूट्रिएंट का कैप्सूल है, तो as a OTC product available है, आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन भी इसमें आवश्यकता नहीं है। इस कैप्सूल की ड्यूरेशन की बात करें तो यह कैप्सूल एक महीने से लगाकर दो या तीन महीने लेने पे काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिल जाता है और किसी किसी व्यक्ति को अगर ज़्यादा समस्या है तो इसके लंबे समय भी ले सकता है। विटामिन का कैप्सूल कोई नुकसान नहीं करता। अब हम जान लेते हैं इस कैप्सूल को लेते समय व्यक्ति को क्या-क्या साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को नोजिया तथा वोमिटिंग होना, यह समस्या हो सकती है। यूरिन का कलर येलो हो सकता है, उसकी यूरिन में, पसीने में तथा स्टूल में बहुत ज़्यादा स्मेल आ सकती है। यह समस्या बहुत ज़्यादा कॉमन है, लगभग सभी में देखी गई है। इनसे घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये कोई नुकसान नहीं करती। लेकिन यदि आपको जो नोजिया वोमिटिंग है यह ज़्यादा हो रहा हो, साथ ही कोई एलर्जिक प्रॉब्लम हुई हो, पेट में गुब्बार बन रहा हो, पेट में गैस बन के मरोड़े चल रहे हो, साथ ही आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो रही हो या इसके अलावा भी कोई दूसरी समस्या ज़्यादा हो रही हो, तो उस समय आप इस कैप्सूल को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिलें जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके और पता करें किस विटामिन से आपको समस्या है, जिससे कि फ्यूचर में उस विटामिन को आप ग्रहण नहीं करें। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी becadexamin capsule के बारे में, जिसके बारे में कई बार मुझे लंबे समय से डिमांड आ रही है। आज फाइनली इसका मैंने वीडियो बनाया है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो में क्या आपको पूरी जानकारी मिली, इसके अलावा क्या-क्या वीडियो आप देखना चाहते हैं, कोई नया टॉपिक हो तो मुझे जरूर से बताएं, आपके लिए इस टॉपिक में वीडियो बनाऊंगा। वीडियो को यही खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे और मस्त रहें।